प्रमोग प्रतिपक्सी दल नेपाली कांग्रिच ले डेंगु रोग नियंत्रण का लागी ततकाल ठोसकार्य योजन बनाई समसदमा पेश करना सरकार्शंगा माग गरे कुछ नेपाली कांग्रिच की सचितक पुष्पा भुषाले डेंगु रोग नियंत्रण का लागी ततकाल ठोसकार्य योजन बनाई समसदमा पेश करना सरकार्शंगा माग गरनो भाय को हो अईतबार प्रतिनिती सभाव वैठको सुन्ने समयमा बोल देई उहाले सतरी हजार भंदा बड़ी नागरिकलाई रोको संक्रमन हुदा पनी सरकार्ले तिसलाई नियंत्रन करना प्रभाबकारी कदम चालन नसकेको उल्ले कर देई तेस बारे ठोस योजना बनाईर समसदमा पेस गरना सरकालाई रूलिंग करना सबाभु किष्ण बाहदुर महरा को ध्याना कर्शन गरावनु भयो संक्रमन आख लागी संक्रमन एक रोग मा सरकारले नियंत्रन को टैकारावन को लागी सरकार्ले अज़ावन देखी हेर नियो भने अस्पताल मा डेंगो को विमारी को संख्या करीब तिन हजार पान्से असी नागी सके छ बने जार जानाले जियान गुमाएको तत्थे बाईरा आएको छ अज़ अस्पताल को वईरंग सेवा मा अपचार गरेरा घर में बसने को संख्या एकी नू न सके को छाई न तेसाईले सबा मुक मरपात मा ध्याना कर्शन गरावना चाहा इसको परवापकारी नियंत्रण संक्रमणको नियूनिकरन को लागी अगारी जानू को साथो स्वास्थमत्री को बनाई आये को छा डेंगो को नियंत्रणको लागी इस्चियाना परिचालन करने हो की मनी बनाई आये को छा चिकित्सा करूका अनुसार हाल योरोक को संक्रमन मा परी 3580 जना बिरामी अस्पताल मा भर्ना भायकाशन। तेसे गरी ट्येंगु को संक्रमन बाट चार जना को जियान गई सकेको शा।